नमस्कार दोस्तों, welcome you all again to the most comprehensive and to the point lecture series on environment. दोस्तों, इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम लोग environment की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए जानने की कोशिश करेंगे three again similar looking terminologies having vast difference in their meanings, that is ecotone, ecocline and edge effect. इनको हम डायग्रामेटिक फॉर्मेट के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे और इसमें बहुत सारी चीज़ें जानने की कोशिश करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो, सबसे पहले हम बात करने वाले हैं ECOTONE के बारे में। अगर आप यहाँ पे देख पाओगे तो यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें दिखेंगी। यहाँ पे लिखा हुआ है इकोसिस्टम 1, यहाँ पे लिखा हुआ है इकोसिस्टम 2, मगर इसके बीच में लिखा हुआ है ECOTONE. बस यही होता है ECOTONE. अब इसको समझते हैं ऐसा क्यों लिखा हुआ है। तो सबसे पहले समझो कि इस साइड लिखा हुआ है जो इकोसिस्टम वो लैंड का इकोसिस्टम है, और इस साइड जो लिखा हुआ है इकोसिस्टम वो एक्वेटिक इकोसिस्टम है। अगर आपको यहाँ पे फिशेस दिख रही हैं, अगर आपको यहाँ पे डक दिख रही है, तो आप समझ गए कि एक्वेटिक इकोसिस्टम की बात कर रहे हैं। क्लियर? और यहाँ पे आपको लैंड दिख ही रही है। क्लियर? और यहाँ पे आप ये भी देख पा रहे हो कि जब इस लैंड से आप मूव ऑन कर रहे हो इस एक्वेटिक इकोसिस्टम की तरफ, तो ट्रांजिशन तो होना बनता है। मतलब कि इकोसिस्टम का ट्रांजिशन हो रहा है, मतलब कि लैंड इकोसिस्टम से एक्वेटिक इकोसिस्टम की तरफ मूव किया जा रहा है। और इन्हीं दोनों तरीके के इकोसिस्टम के बीच का एक जो पार्ट होता है उसे ECOTONE कहते हैं। तो अब जानना यह चाहिए हमको कि ये दो इकोसिस्टम के बीच का जो रीजन है, इसको पहली बात तो एक अलग नाम क्यों दिया गया, और अगर दिया गया तो क्या इसका कोई सिग्निफिकेंस है? हाँ, बहुत बड़ा सिग्निफिकेंस है। तो सबसे पहले तो इसको डिफाइन करते हैं कि ECOTONE अगर आपसे कोई पूछे तो आप बताओगे क्या? तो आप बोलोगे it is a zone of junction और a transition area between two biomes. Also अगर आपको ये टॉर्टोइज दिख रहा है, ये फ्रॉग दिख रहा है, ये डक दिख रही है, ये फिश दिख रही है, ये फिश ये डक भी इस रीजन में आ सकती है और ये टॉर्टोइज और फ्रॉग भी इस रीजन में आ सकता है। इसका मतलब आपने क्या समझा? इसका मतलब आपने समझा कि ECOTONE जो होगा वो एक ऐसा जोन होगा जहां पे दो communities of land and aquatic ecosystem आके मिलेंगी। That ecotone is the zone where two communities meet and integrate. जैसे एग्जांपल के तौर पे अभी तो लैंड और एक्वेटिक इकोसिस्टम के बीच के ट्रांजिशन जोन की बात चल रही थी, ठीक है दोस्त। अगर सपोजेडली मैं ऐसा मान लूं कि ये जो बीच का ECOTONE है ये मैनग्रोव है। आपने देखा होगा मैनग्रोव फॉरेस्ट के बारे में किस तरीके का एक बिल्कुल डिफरेंट इकोसिस्टम होता है वहाँ का, राइट। तो मैनग्रोव फॉरेस्ट जो होता है वो किसके बीच का ECOTONE होता है, ध्यान से देखने की और सो, सोचने की, इमेजिन करने की कोशिश करो। तो मैनग्रोव फॉरेस्ट जो होते हैं या मैनग्रोव इकोसिस्टम जो होता है उसकी एक तरफ तो होता है हमारा मरीन और दूसरी तरफ क्या होता है? दूसरी तरफ होता है हमारा टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम। तो ये जो मैनग्रोव ECOTONE बनेगा ये किसके बीच का बनेगा? मरीन और टेरेस्ट्रियल का। चलिए अगर मैं यहाँ पे दूसरा एग्जांपल लिख दूं ग्रासलैंड का, तो आपको क्या लगता है ग्रासलैंड के दोनों तरफ कौन-कौन से इकोसिस्टम रहते हैं? तो ग्रासलैंड में एक तरफ रहता है फॉरेस्ट और एक तरफ रहता है डेजर्ट। चलिए दूसरा ECOTONE अगर मैं बना दूं, मान लो मुझे पता करना है एस्चुरी के बारे में, ये ECOTONE एस्चुरी का है, तो एस्चुरी के एक तरफ कौन सा इकोसिस्टम होगा? फ्रेश वाटर का, और दूसरी तरफ, दूसरी तरफ होगा सलाइन वाटर का। इसके बाद ये जो ECOTONE होता है ये वाइड भी हो सकता है, वाइड मतलब बड़ा हो सकता है, और नैरो मतलब कि बहुत छोटा भी हो सकता है। वाइड किस केस में होगा और नैरो किस केस में होगा? नैरो होगा ग्रासलैंड और फॉरेस्ट के केस में, और वाइड होगा फॉरेस्ट और डेजर्ट के केस में। और क्योंकि यहाँ पे हमने देखा कि दोनों इकोसिस्टम से स्पीशीज आके मिल रही हैं, इसीलिए इसको जोन ऑफ टेंशन भी कहा जाता है। और क्योंकि अब आपने ये समझा कि इसको जोन ऑफ टेंशन कहा जाता है, और टेंशन क्रिएट होने का क्या मतलब है? टेंशन क्रिएट होने का मतलब है कि इन दोनों इकोसिस्टम्स में जो स्पीशी आके एक जगह मिल रही हैं, वो कोई एक स्पीशी दूसरी स्पीशी पे भारी पड़ रही है। डार्विन थ्योरी बोलती ना, fit survival of the fittest, तो उसी बिहाफ पे गेम चलेगा। तो यहाँ पे जब टेंशन क्रिएट होती है तो दोस्तों कई बार ऐसी कंडीशन क्रिएट हो जाती है कि एक वेल डेवलप्ड ECOTONE में कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जो एंटायरली डिफरेंट होते हैं एडजॉइनिंग कम्युनिटीज। अब आप बोलोगे कि ऐसा पॉसिबल कैसे कि ना एक्वेटिक इकोसिस्टम में वो स्पीशी पाई जाती है, ना लैंड इकोसिस्टम में, उसके बाद भी ये ECOTONE में वो स्पीशी पाई जाती है। इसका कारण यह है दोस्तों कि over the period of time and a very long time species क्या होती हैं, अपने आप को इवॉल्व करती हैं। तो इस इवोल्यूशन में क्या होता है, जैसे एक स्पीशी मान लो एक्वेटिक इकोसिस्टम की भारी पड़ रही है लैंड इकोसिस्टम की स्पीशी पे, तो वो स्पीशी क्या होती है over the period of time या तो विलुप्त हो जाएगी या फिर अपने आप को इवॉल्व करेगी उनसे लड़ने के लिए। तो इस इवोल्यूशन के कारण क्या होता है, एक नई स्पीशी जर्मिनेट हो जाती है वहां पे। इसी कारण से ऐसे बहुत सारे well fully fledgedly developed ecotone हमें मिलते हैं जहां पे बहुत से ऐसे ऑर्गेनिजम्स और स्पीशीज मिलती हैं जो एडजॉइनिंग कम्युनिटीज से अलग होती हैं। चलिए मैं उम्मीद करता हूं आपने समझ लिया। अब बात करते हैं थोड़ी सी इस लाइन के बारे में, ये क्या लाइन दर्शा रही है, क्योंकि इसी लाइन को ECOCLINE के नाम से अब हम पढ़ने वाले हैं। अब दोस्तों ये जो लाइन होती है ना, इसको आप कुछ इस तरीके से समझ सकते हो कि हम एक तरीके के इकोसिस्टम से, दैट इज इकोसिस्टम 1 से मूव ऑन कर रहे हैं इकोसिस्टम 2 पे। और एक खैर ये तो आप जानते ही हो, आपने समझ भी लिया है अभी। तो यहाँ पे डेसिडियस फॉरेस्ट एक तरीके का इकोसिस्टम था और दूसरी जगह था ग्रासलैंड का इकोसिस्टम। तो डेसिडियस फॉरेस्ट में कौन सी स्पीशी पाई जाएगी? डेसिडियस फॉरेस्ट स्पीशी, और ग्रासलैंड इकोसिस्टम में ग्रासलैंड स्पीशी।
मगर आप मुझे ये सोच के बताओ कि अगर आपको डेसिडियस फॉरेस्ट से ग्रासलैंड इकोसिस्टम की तरफ मैं भेजूं तो आपको कौन सी स्पीशी कम होती हुई दिखना चाहिए? ऑफकोर्स ही बात है, आप बोलोगे कि डेसिडियस फॉरेस्ट की जो स्पीशी है वो कम होनी चाहिए क्योंकि ग्रासलैंड वाली जो स्पीशी है वो धीरे-धीरे बढ़ेगी। तो बस यही जवाब है। डेसिडियस से जब आप ग्रासलैंड की तरफ जाओगे तो ये देखो ग्राफ किस तरफ ले जा रहा है आपको, ये ले जा रहा है नीचे, मतलब ये बता रहा है आपको कि डेसिडियस फॉरेस्ट वाली जो स्पीशी है वो धीरे-धीरे कम हो जाएगी और एक टाइम पे आके जब ग्रासलैंड पूरा आ जाएगा तो, तो खत्म ही हो जाएगी। वहीं दूसरी तरफ अगर आप देखो कि डेसिडियस फॉरेस्ट से जैसे जैसे आप ग्रासलैंड की तरफ जाओगे तो एक स्पीशी बढ़ेगी भी, कौन सी? ग्रासलैंड वाली स्पीशी। हाँ, तो देखो एक टाइम के बाद पूरी ग्रासलैंड स्पीशी मिलेगी, बस ये समझा रहा है। क्लियर? तो ये समझा रहा था आपको कि एक इकोसिस्टम से दूसरे इकोसिस्टम में जब आप मूव करोगे तो किस तरीके से एक स्पीशी कम होती जाएगी और एक टाइम के बाद खत्म हो जाएगी और दूसरी स्पीशी बढ़ना शुरू होगी और एक टाइम के बाद डोमिनेंट हो जाएगी। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ और समझनी चाहिए कि ये जो ट्रांजिशन चालू हो रहा है ये हो कहाँ से रहा है दोस्त? ये इसी लाइन से तो हो रहा है, देखो यही तो हो रहा है ट्रांजिशन यहाँ से, और यहाँ पे कहाँ पे हो रहा है ट्रांजिशन? यहाँ पे भी यहाँ से हो रहा है जब पूरी ग्रासलैंड स्पीशी हो गई। और डोमिनेंस कहाँ से क्रिएट हो गया था? वो हो गया था यहाँ से। समझ में आई आपको बात? तो इस तरीके से ये जो लाइंस होती हैं इसको ECOCLINE बोलते हैं। इस ECOCLINE को डिफाइन कैसे किया जाता है? As a zone of gradual but continuous change from one ecosystem to another when there is no sharp boundary between the two in terms of species competition. अब इसको अगर आप समझोगे तो देखो क्या यहाँ पे ग्रेजुअल और कंटिन्यूस चेंज हमको देखने को मिल रहा था। इन एरो को देखो ध्यान से, ग्रेजुअल भी है, धीरे धीरे, एकदम से ऐसा तो नहीं हुआ कि एकदम से पीक पकड़ ली, नहीं, ग्रेजुअल हुआ। कंटिन्यूस है, हाँ, एक इकोसिस्टम से दूसरे की तरफ है, हाँ। क्या कोई शार्प बाउंड्री आपको दिखी? नहीं। तो इस तरीके से यहाँ पे आपने ECOCLINE को समझ लिया। अब मुद्दा ये आता है कि ये होता क्यों है? तो ये होता है कुछ एबायोटिक फैक्टर्स के कारण। अब ये तो आप ऑलरेडी जानते हो कि एबायोटिक का मतलब क्या होता है। एक होते हैं बायोटिक, एक होते हैं एबायोटिक फैक्टर्स। एबायोटिक का मतलब होता है नॉन लिविंग। नॉन लिविंग में कौन से फैक्टर्स हैं ये? जैसे टेम्परेचर, जैसे एल्टीट्यूड, जैसे सलाइनिटी, जैसे डेप्थ एक्सेट्रा। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं EDGE EFFECT की। EDGE EFFECT को समझाने से भी पहले मैं फिर से यहाँ पे इस ECOCLINE को डेवलप कर देता हूँ या ड्रॉ कर देता हूँ। ये बन गया हमारा ECOCLINE. चलो अब ये क्या बोलता है, ये तो आप समझ गए कि इस ECOCLINE से और इस ECOCLINE से कुछ चेंजेस आते हैं। ये अभी हमने देखा था कि एक स्पीशी कम हो जाएगी, एक स्पीशी बढ़ जाएगी, ये एक ऐसा जोन रहता है जिसको पूरे को ECOTONE बोलते हैं। और ECOCLINE में हमने देखा था कि स्पीशी एक कम होती है और एक ज़्यादा, ये आप देख चुके हो अच्छे से, मैं जानता हूँ। अब EDGE EFFECT क्या होता है? EDGE EFFECT होता है वो ये बोलता है कि इस ट्रांजिशन जोन से जब हम इधर जाएंगे या फिर इधर से हम इधर आए, कहीं भी जाएं, तो ये जो लाइन है ना, जो हैबिटाट की बाउंड्री है, यहां से पॉपुलेशन और कम्युनिटी में चेंजेस आना शुरू होते हैं। हाँ, अब ये इंपॉर्टेंट है कि ये किसकी पॉपुलेशन और किसकी कम्युनिटी में चेंजेस होना शुरू होते हैं। अगर मैं नहीं भी बताऊं तो आप गेस कर सकते हो। ये स्पीशी की, कौन सी स्पीशी, जो या तो डेसिडस फॉरेस्ट स्पीशी हो या ग्रासलैंड की स्पीशी हो, इनकी पॉपुलेशन और कम्युनिटी में चेंजेस आना शुरू होते हैं क्योंकि ये हैबिटाट की बाउंड्री है। अब हैबिटाट चेंज हो रहा है, तो इस चेंज को EDGE EFFECT कहते हैं। और इसी EDGE EFFECT के कारण जो मैं आपको पहले बता रहा था, ऐसी बहुत सारी स्पीशीज होती हैं, there are number of species which has much greater population in ecotone than either of the two ecosystems. समझ में आई आपको दोस्तों बात? मतलब कि ऐसी स्पीशी कोई भी जिसको भी आप देखना चाहो, ऐसा पॉसिबल है कि उसकी पॉपुलेशन ना ग्रासलैंड में उतनी हो ना डेसिडस फॉरेस्ट में, मगर ECOTONE वाले एरिया में बहुत ज्यादा हो। ये पॉसिबल है। और ये क्यों होता है? ये EDGE EFFECT के कारण होता है। और ऐसी स्पीशी जो इस जोन में बहुत ज्यादा पाई जाती है उसको नाम दे दिया जाता है एज स्पीशी। जैसे एग्जाम्पल से भी हम समझ सकते हैं, मैं अगर मान लूं एक तरफ इकोसिस्टम लूं फॉरेस्ट का, ये बिल्कुल प्रैक्टिकल एक एग्जाम्पल है, और दूसरी तरफ मैं इकोसिस्टम लूं डेजर्ट का, तो ये देखा जाता है कि इन दोनों इकोसिस्टम के बीच में जो ECOTONE आता है वहां पे जो डेंसिटी ऑफ बर्ड्स होती हैं वो दोनों ही इकोसिस्टम से, पॉपुलेशन से बहुत ज़्यादा होती है। ये EDGE EFFECT का आंसर था और बर्ड जो है वो एज स्पीशी कहलाएगी। मैं उम्मीद करता हूं कि इन तीनों ही टर्मिनोलॉजी को मैं बहुत आसानी से आप लोगों के लिए क्लियर कर पाया हूं। अगर हाँ, कमेंट में नीचे जरूर बताना। It motivates me to bring more lectures for you. Also, if you really find this helpful, do share with your friends also. Might they also need and like if you share with them. In the end, keep shining. Have a good day.